लक्ष्वाई क्या तुमने नहीं सुनी ये पुकार फिर तुम जा के ही यो नहीं। क्योंकि मैं जानता हूं भावी कि भाईया किसी संकट में पढ़ी नहीं सकते, भाईया के सामने तो संकट भी संकट में पढ़ जाता है, भावी आपके स्वामिकों देव, असुर, नाक, गंधर कोई परास्थ नहीं कर सकता, कदाची थे भाईया की पुकार नहीं है, ये कोई जीरज रखने की बात सिखा रहे हो, क्या तुम राक्षसों के दर के मारे अपने फ्राड बचाने के लिए वहाँ जाना नहीं चाहते, मैंने तुम्हें इतना कायक का भी नहीं समझा था, अपने भाई के सामने धनुष उठा उठा कर वीरता के दिंगे बाते रहते हो, और इस तीनों लोकों में, इस तीनों लोकों में ऐसा कोई नहीं, जो उन्हें लेश्मात्र भी शचल पहुंचा सके, यह किस दुर्भाती के कारण, आपकी सोच इसनी दुर्बध हो गई यह भाभी, जिसके पती के प्राड सरकट में हो, उस नारी के लिए इससे अवड़े अरण मेरी अब अग्या करोगे, इसकी मुझे आशारती, भाभी, यह तुम्हारे सामने हाथ जोड़ती हूं, शीकर जाओ, और जाकर उनकी रक्षा करो, ठीक है, यदि तुम नहीं जाते, तो यह धर्षबान मुझे दे दो, हर आरेस्त्री अपने पती की रक्षा करना जान जब रामचंजी हिरन का पीछा करते हुए जाते हैं, और पीछे से आवाज आती है, बचाओ, बचाओ, सीता जी समझती है कि रामचंजी पे कोई संकट आ किया है, इसलिए वो लक्षमाल को कहती है कि तुम जाओ उनको बचाने के लिए, योगी, we just presented a dialogue between Sita and Lakshman during the one last period, and suddenly Sita hears a cry for help, and she thinks it's Ram who is crying for help, so she is little agitated and disturbed, so she is requesting Lakshman that he should go and save his brother. Agar हम 1950 की बात करें, । Denise ni कोई डवाज की तो यहांपे लगण ुचिमाल कि रह्त करता हूं, तो आपने देखा होगा कि लक्षमण गुस्य में है, यानि उनके डालॉप्स में वीरता, एक ओज, एक वीरता आ रही है, यानि वीर स्थ, ये लक्षमण के डालॉप्स में आ रहे हैं. So if we talk about Mavarasa, in this scene, Lakshman is displaying two Rasas. One is Krodh, which is anger, and other is Veerta, which is courage. So Veer Rasa and Krodh Rasa are involved in this scene. And Sita Ji, Sita Ji Karun Rasa, यानि उनके साथ पीडा है, धर्द है, इसलिए वो Karun Rasa को अपने डालाग में फ्यक्त कर रही है. And Sita is sad, so she is expressing, she is using Karun Rasa here to express that emotion in this scene. मैं चाहूंगा कि ये दोनों आर्टिस चोटा सा, एक क्लोस में, अपने चेहरे के एक्सप्रेशन को, अपने आइस एक्सप्रेशन के साथ, एक चोटा सा, यानि दो चार लाइन आपके सामने फिर से, परफॉर्म करेंगे. So now these artists will perform the same scene, or different scenes in a close-up, so that you can observe how they are using their facial expressions, their eyes, to express those emotions and rasas which we discussed just now. बस दो लाइना, दो लाइना, और close-up. भाईया रच्पर, क्या तुमने नहीं सुनी ये पुका? फिर तुम चाहते क्यों नहीं? क्योंकि मैं जानता हूँ भावे, कि भाईया किसी संकट में पढ़ी नहीं सकते. भाईया के सामने तो संकट भी संकट में पढ़ जाता है. भावे, आपके स्वामी को देव, असुष, नाग, गंधरो, कोई परास्त नहीं कर सकता. कराची ते भाईया की पुकार नहीं है, यह कोई धोखा है, आप इतनी अधीर नहीं है, धीर है जखे है. तो अभी आपने देखा यह सीता और लक्षमण जी का संबाद, आगे कि श्रिसम में और ज्यादा इसको हम लोग डिटेल करेंगे, अभी के लिए इतना ही. So, we just observed सिता और लक्षमून दियालोग, संबाद, इस अ प्रसंग इंटार रमान वेंदा वन्वास, so in the subsequent session, we'll discuss in detail how the expressions and this could be performed on stage. Okay, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, Dhani, thank you.